जय भीम फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम बाबासाहेब अंबेडकर द्वारा लिखी गई उनकी खुद की autobiography waiting for a visa का चैप्टर नंबर टू डिस्कस करने जा रहे हैं, जिसमें उन्होंने पारसियों ने उनके साथ में किस तरह से भेदभाव किया उसका जिक्र किया है, उसको एक्सप्लेन किया है। तो चलिए हम बढ़ते हैं चैप्टर नंबर टू की तरफ। आ गए हम चैप्टर नंबर टू की तरफ। तो इसमें बाबा साहब बताते हैं कि कैसे पारसी जो वो इंडिया लौटे उन्नीस सौ सोलह के अंदर अमेरिका से, तो वो बिल्कुल जो untouchability है उसको बिल्कुल भूल चुके थे और अमेरिका में उनको पढ़ने के लिए फाइनेंस किया था महाराजा ऑफ बड़ौदा ने, हायर एजुकेशन के लिए उनको फाइनेंस किया था और वो कोलंबिया यूनिवर्सिटी के अंदर न्यूयॉर्क में पढ़े थे उन्नीस सौ तेरह से लेकर उन्नीस सौ सत्रह तक। और उन्नीस सौ सत्रह में जब लंदन आए और वह पोस्ट ग्रेजुएट किया स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स में, और फिर उन्नीस सौ अठारह के अंदर वो वापस इंडिया आए और इंडिया आके उन्होंने ये किया कि बड़ौदा स्टेट आए, क्योंकि बड़ौदा स्टेट के महाराजा ने उनको फाइनेंस किया था, तो उन्होंने की एक मॉरल ड्यूटी बनती थी बाबा साहब की। उनको ऐसा लगता था कि ये मेरी मॉरल ड्यूटी है कि क्योंकि मुझे महाराजा और बड़ौदा स्टेट ने सपोर्ट किया है तो मैं पहले अपनी सर्विसेज उनको दूं। हालांकि बाबा साहब के पास में वहां लंदन के अंदर भी काफी ऑफर्स थे जॉब के, अमेरिका में भी काफी ऑफर्स थे और यहाँ इंडिया में भी बहुत सारी यूनिवर्सिटीज के अंदर बहुत सारे ऑफर्स थे, क्योंकि उस वक्त वॉर टाइम चल रहा था। लेकिन इसके बावजूद बाबा साहब बड़ौदा स्टेट को ही ज्वाइन करे जाकर, क्योंकि उस स्टेट बड़ौदा स्टेट के महाराजा ने उनको फाइनेंस किया था। I was bound to serve the state. तो फिर बाबा साहब वहां बड़ौदा पहुंच गए। बड़ौदा पहुंचने के बाद में अब सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये है कि बड़ौदा वहां पहुंच तो गए, लेकिन अब रुकेंगे कहाँ, क्योंकि जो आ, उनके वहां पर जो फ्रेंड्स हैं, जो भी क्लोज फ्रेंड्स हैं, उन सब ने कोई ना कोई एक्सक्यूज बहाना बना, बना दिया था। मतलब वो जो फ्रेंड्स जो उसके उनके साथ में यू एस में पढ़े थे, जो उनके साथ में लंदन में पढ़े थे, उन सब ने कोई ना कोई बहाना बनाया था कि मेरी वाइफ मना कर देगी या फिर आ, मेरे घर के नौकर भाग जाएंगे, इस तरह के एक्सक्यूजेस देके सबने उनको घर आने से मना कर दिया था। फिर अब होटल्स होटल्स भी ज्यादातर हिंदुओं के थे, तो हिंदुओं के होटल थे तो ऑब्वियस है कि वहां पर किसी अनटचेबल को एंट्री दी ही नहीं जाएगी। तो बाबा साहब के पास में कुल मिलाकर कोई ऑप्शन नहीं बचा था। फिर उनको एक पारसी इन पारसी इन या पारसी होटल बोले, वो दिखा उनको। तो लेकिन प्रॉब्लम ये कि जो पारसियों की होटल में होती है, पारसियों की जो इन है उसमें सिर्फ पारसी ही आ, अंदर एंटर कर सकते हैं, उनके अलावा कोई अंदर एंटर नहीं कर सकता है।
तो जो पारसी होते हैं वो जोरास्ट्रियन रिलीजन के फॉलोअर्स होते हैं और वो क्योंकि पारसीज हैं वो untouchability को नहीं मानते हैं, तो जो अनटचेबल वाला व्यवहार है वो उनके साथ में नहीं करेंगे, ऐसा बाबा साहब को लगा था। इसलिए वो उस पारसी इन में चले गए। उस पारसी इन में जो केयर टेकर था उसने उनको रूम दिखा दिया और उनको पेमेंट करने के लिए बोल दिया, लेकिन एक वो रजिस्टर लेके आया जो मेंटेन करता था। तो जब उसने रजिस्टर में एंट्री करनी चाहिए तो उसे पता चला कि जो बाबा साहब है वो तो पारसी नहीं है। तो केयर टेकर ने मना कर दिया कि यस, ये इन सिर्फ पारसी के लिए ही है, यूज के लिए, और कोई इसे यूज नहीं कर सकता। तो बाबा साहब ने उसे कहा कि भाई मुझे रुकने में बहुत दिक्कत आ रही है यहाँ पर, मैं आपको पैसे दे दूंगा, थोड़े एक्स्ट्रा पैसे दे दूंगा, लेकिन आप प्लीज मेरे को रुकने दो। तो जो केयर टेकर था उसे ये लगा कि अब ये केयर टेकर इसको पता कैसे लगा कि पा, पारसी नहीं है बाबा साहब। पारसी जो नॉर्मली होते हैं वो सावरा और कास्ती में ड्रेस होते हैं, है ना, हाफ, लेकिन बाबा साहब ने ऐसा कुछ नहीं पहन रखा था, तो इसलिए उसको पता लग गया था केयर टेकर को कि पारसी नहीं है, तो इसलिए केयर टेकर ने मना कर दिया। लेकिन बाबा साहब ने बड़ा इंसिस्ट किया। उसके बाद केयर टेकर ने बोला कि ठीक है मैं आपको यहाँ रहने दूंगा, लेकिन आपको एक पारसी नाम लेना पड़ेगा और पारसी नाम से ही रजिस्टर में एंट्री करनी पड़ेगी। तो पारसी बाबा साहब ने पारसी नाम से ही एंट्री करी और पेमेंट वगैरह भी कर दिया उसको। उसके बाद में बाबा साहब वहां पर रह पाए। अब इस दौरान उन्होंने अपने बहुत सारे फ्रेंड्स को और कई जगह मतलब कोशिश की कि वहां पर रह सके, लेकिन हर जगह कोई ना कोई एक्सक्यूज बहाना बना दिया गया, है ना। और उन्होंने जहां पर जिस स्टेट में वहां पर वो ऑफिस में काम कर रहे थे वहां पर उन्होंने सरकारी बंगले के लिए अप्लाई कर दिया था, लेकिन ऑब्वियसली सरकारी बंगला मिलने में काफी टाइम लग रहा था। अब वो जो पारसी होटल था वो बहुत ही खराब कंडीशन में था। तो बाबा साहब बताते हैं कि मैं किस तरह से खराब कंडीशन में रह रहा था, और जब मेरी बहन का बेटा वहां मुझे देखने के लिए आया मेरा लगेज लेकर, तो वो रोए बिना नहीं रह सका कि बाबा साहब इस तरह की कंडीशन में रह रहे हैं। अब बाबा साहब को बस यही ऑप्शन था कि भाई वो जल्दी से उनको स्टेट का बंगला मिल जाए रहने के लिए तो उनको जगह मिल जाएगी, लेकिन जो वहां का स्टेट का प्राइम मिनिस्टर था वो अर्जेंसी नहीं दिखा रहा था उनके मामले में, और उनको बंगला मिलने में काफी लेट हो रही थी। वो उस पारसी इनमें ग्यारहवें दिन ग्यारह दिन तक रहे। ग्यारहवें दिन जब वो सुबह उठे तो अचानक कुछ कदमों की आवाज आई, बहुत ही तेज चलते हुए कदमों की आवाज आई। वहां वहां पर बहुत सारे पारसी इकट्ठे हुए और उनको पारसी को पता लग गया था कि जो बाबा साहब वो पारसी नहीं है, इसलिए उनको बहुत गुस्सा आ रहा था कि एक पारसी होटल में, पारसी इन में एक नॉन पारसी कैसे रह सकता है। तो वो मतलब उनसे पूछते हैं बाबा साहब से कि तुम कहाँ से आए हो, कौन हो, तुमने पारसी नाम क्यों रजिस्टर में एंट्री करवाई, है ना, तुमने पारसी इनको पॉल्यूट गंदा कर दिया तुम्हारे यहाँ आने से। तो बाबा साहब चुपचाप खड़े रहे क्योंकि ऑब्वियस है कि गलती तो उनसे हुई थी, लेकिन उनके पास में कोई ऑप्शन था नहीं, इसलिए वो चुपचाप खड़े रहे। और उन्होंने उस भीड़ से ये एक परमिशन मांगी कि जब तक मुझे स्टेट का बंगला ना मिल जाए तब तक मुझे यहाँ रहने की परमिशन दी जाए। लेकिन जो भीड़ आई थी पारसियों की, उन्होंने कहा कि अल्टीमेटम इशू कर दिया, एक अल्टीमेटम इशू कर दिया कि आज शाम को वो यहां पर नजर नहीं आने चाहिए और भी अपने सारे सारे, सारे सामान सट्टा सब लेकर वो यहां से निकल जाए, नहीं तो उनको बहुत ही डायर कंसिक्वेंसेस, मतलब बहुत ही खराब नतीजों का सामना करना पड़ेगा। तो बाबा साहब का दिल बिल्कुल बैठ गया था, काफी डिप्रेस हो गए थे वो, और पारसीज वहां से चले गए थे। उसके बाद में वो स्टेट बंगला भी उनको मिल नहीं पा रहा था। तो अब वो सोच रहे थे कि करे क्या, वो कुछ टाइम वही है अपने फ्रेंड्स वगैरह के साथ में रहने की सोच रहे थे, लेकिन कोई ना कोई फ्रेंड, कोई हिंदू फ्रेंड है तो कि उसने उसने एक्सक्यूज दे दिया कि भाई अगर मैं तुमको यहाँ बुलाऊंगा तो मेरे सर्वेंट्स है ना वो उन्होंने घर छोड़ के चले जाएंगे। कोई एक क्रिश्चियन फ्रेंड था, लेकिन वो क्योंकि क्रिश्चियन फ्रेंड है वो ब्राह्मण से कन्वर्ट हुआ था, तो वो जो फ्रेंड था वो तो थोड़ा सा लिबरल हो गया था, लेकिन जो उसकी वाइफ है वो लिबरल नहीं थी, वो अभी भी untouchability में विश्वास रखती थी। तो उसने भी आ, मना कर दिया कि you know मेरी वाइफ ऑर्थोडॉक्स है और वो नहीं रहने देगी आपको यहाँ पर। तो मतलब कुल मिलाकर उस दिन चार के लगभग बज गए थे और जो ट्रेन थी बॉम्बे के लिए, the only alternative, क्योंकि अब उनको यहाँ रहने के लिए कोई जगह ही नहीं मिल रही थी, तो बस अब उनके पास एक ही ऑप्शन बचा था कि वो इस स्टेट को ही, इस जगह को ही, इस स्थान को ही छोड़ दे, है ना। The only alternative left was to return to Bombay. मैं बॉम्बे पहुंचना, क्योंकि उनको स्टेट का बंगला मिल नहीं पा रहा रहने के लिए, बाहर कहीं रह नहीं पा रहे तो रहेंगे कहाँ, है ना। तो उनके पास में कोई ऑप्शन नहीं बचा, उनके पास ऑप्शन रहा कि अपने बॉम्बे वापस अपने घर लौट जाए। तो अब जो बॉम्बे से बड़ौदा, the train, Baroda से बॉम्बे जाने वाली ट्रेन वो नौ नाइन पी एम थी, ठीक है। तो अभी पांच घंटे गुजारने थे, तो पांच घंटे उन्होंने किसी एक गार्डन में गुजारे, उसका नाम था गार्डन का कमाती बाग। उसके अंदर अपना गार्डन में वो टाइम गुजारा और काफी कुछ सोचते रहे वो, किस तरह से क्या अपने बचपन की यादें याद करते रहे और अपनी इस कंडीशन पे वो उनको काफी डिप्रेस, काफी दुखी थे, काफी रो मतलब बहुत परेशान हो गए थे वो साहब की यार ये हो क्या रहा है, है ना, और काफी रोने लग गए थे वो। फिर आठ बजे वो गार्डन से बाहर निकले, अपना सारा सामान वहां पारसी होटल से लिया और चल दिए बॉम्बे की ट्रेन के अंदर बैठने के लिए। बाबा साहब बोलते हैं कि मैं बड़ौदा काफी उम्मीदों से आया था, मेरे पास बहुत सारे ऑफर्स थे, लेकिन मैंने उन सबको छोड़ दिया था, है ना। लंदन के अंदर भी मेरे पास बहुत सारे इन्फ्लुएंशियल लोग मेरे को जानते थे और उन्होंने मेरे को ऑफर भी किया था वहां जॉब करने के लिए। इंडिया के अंदर भी बहुत सारी एजुकेशन सर्विसेज में वैकेंट थी, लेकिन उन सबको मैंने छोड़कर यहाँ बड़ौदा आया था क्योंकि मेरे को ऐसा लगता था कि मेरी जो फर्स्ट ड्यूटी है वो ये है कि जो महाराजा बड़ौदा ने मेरे को फाइनेंस किया मेरी एजुकेशन के लिए, तो मेरे को उनको सर्व करना चाहिए, इसलिए मैं आया। लेकिन मेरी सारी उम्मीदों पर यहाँ पर पानी फिर गया, मुझे तो यहाँ पर रहने के लिए जगह ही नहीं मिली। सर्व तो दूर की बात करने की, सर्व तो बहुत दूर की बात है कि सर्व करें यहाँ स्टेट को। तो इस तरह से फिर आ, तो बाबा साहब कहते हैं कि जब वो एक चीज लिख रहे हैं, अठारह साल बीत चुके हैं इस घटना को हुए, लेकिन अभी भी आज भी उनको वो घटना याद आ जाती है पारसियों की कि इतने सारे पारसी लाठियों के साथ में, है ना, हथियारों के साथ में उनके सामने आ गए थे उनको मारने के लिए, है ना, और वो बहुत ही मतलब उन्होंने खराब सिचुएशन में फंस गए थे। तो मतलब इससे उन्होंने ये निष्कर्ष निकाला कि it was then for the first time that I learned that a person who is an untouchable to a Hindu is also an untouchable to a Parsi. मतलब इस चीज से, इस घटना से उन्होंने ये निष्कर्ष निकाला कि एक अनटचेबल हिंदू के लिए अनटचेबल है तो वो पारसी के लिए भी अनटचेबल है। इस तरह का ये निष्कर्ष बाबा साहब ने निकाला। तो फ्रेंड्स, ये चैप्टर नंबर टू था waiting for visa का। नेक्स्ट चैप्टर नेक्स्ट वीडियो मिलेगा। Thanks for watching the video. जय हिंद।